जतन सिंह जी, आप हमें ये भी बताइए कि अगर कोई किसान अपनी मिट्टी का नमूना लेना चाहता है तो उसको किस प्रकार से ले कि उसकी जांच का जो नतीजा है उसको अच्छे तरीके से प्राप्त हो, सही तरीके से प्राप्त हो।
जी। हम्म। किसान भाइयों, मिट्टी का मिट्टी का नमूना लेने का तरीका हम जिस जो फसल लेने जा रहे हैं उस पर निर्भर करता है। यदि हम फलदार पौधे लगाने लगाने जा रहे हैं तो उसके लिए तरीका अलग है। यदि हम दूसरी अनाज वाली फसलें हैं, दाल वाली फसलें हैं या जैसे तिलहनी फसलें हैं, इनको लेंगे तो इसके लिए अलग तरीका है। किसान भाइयों, फलदार पौधे जब हम लगाते हैं तो उनकी जड़ें ज़मीन में गहराई तक जाती हैं, तो उसके लिए हमें नमूना मिट्टी में ऊपर से और करीब एक मीटर तक की परत से लेना होता है। उसके लिए आप ऑगर का प्रयोग कर सकते हैं या फिर फावड़ी से अगर करें तो आपको काफ़ी गहरा गड्ढा खोदना पड़ता है, तो उचित यही होगा कि आप ऑगर की सहायता से नमूना लेवें। और जो हमारी दूसरी फसलें हैं, यानी कि अनाज वाली हैं, दलहनी, तिलहनी, इन फसलों के लिए ऊपरी सतह से और छः इंच गहराई तक की मिट्टी ली जाती है।
जी।
अब थोड़ा सा हम ये ध्यान रखें कि हमारा जो खेत है उसकी उर्वरता का स्तर क्या है। आमतौर पर प्रत्येक किसान को पता रहता है कि मेरे इस खेत में अच्छी पैदावार होती है और ये खेत का जो भाग है इसमें थोड़ी हल्की पैदावार होती है। तो जो एक जैसा भाग है खेत का, उसमें से हम एक नमूना लेवें और जो जिस क्षेत्र में या जिस खेत के भाग में पैदावार अच्छी नहीं मिल रही है या कम मिल रही है, वहाँ से हम दूसरा नमूना लेवें। अब वो तरीका यह कि पहला नमूना कैसे लें। पहला नमूना लेने के लिए जो एक जैसा भाग है उसमें आठ दस जगह से हम मिट्टी उठावें और उसको एक तगारी या एक कोई पक्के फर्श पर हम रखें। फर्श पर रखने के बाद उसको आप इस तरह से मिलाइए जैसे हम चूरमा मिलाते हैं, और उसका आप एक ढेर बना दीजिए।
जी।
उस ढेर को फिर आप चार भागों में बांटें। चार भागों में कैसे? क्रॉस का चिन्ह लगा के हम चार भागों में उसको बांट लेवें और उसके आमने सामने के जो भाग हैं उनको हटा दें। फिर उसको हम मिलाएंगे दोबारा, फिर उसको चार भागों में बांटेंगे। ये प्रक्रिया हमें तब तक करनी है जब तक हमारा जो मिट्टी है वो करीब चार पाँच सौ ग्राम रह जाए। और जब ये चार पाँच सौ ग्राम रह जाए तो वो उस क्षेत्र के लिए प्रतिनिधित्व प्रतिनिधि नमूना माना जाता है। इस मिट्टी को आप एक साफ कपड़े की थैली में भर के और प्रयोगशाला में भिजवा कर जांच करवा सकते हैं। किसान भाइयों, प्रयोगशाला में नमूना भिजवाने से पहले जो आपकी कपड़े की थैली है उसके भीतर और उसके बाहर आपको दो पर्चियां रखनी है। उन पर्चियों पर अपना नाम, खेत की पहचान और आपका पता, ये सारी जानकारी अंकित करके आप एक पर्ची उसके अंदर रख दें और एक पर्ची उसमें बाहर बाँध दें। इस तरह से पर्ची जब आप भेजेंगे तो प्रयोगशाला को ये पता रहेगा कि आपका नमूना कौन सी जगह से आया है और आपको परिणाम उसी जगह पर भिजवा दिए जाएँगे।